Hello friends, welcome back to my channel Saloni ka Swad. Friends, आज हम बना रहे हैं मूली का बहुत ही टेस्टी वाला अचार। वैसे तो मूली का अचार फ्रेंड्स बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, लेकिन अगर आप इस तरह से डालेंगे तो आपका मूली का अचार भी कभी ख़राब नहीं होगा और काफ़ी दिनों तक, इवन काफ़ी महीनों तक आप इसे रखकर खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और जल्दी बनने वाला अचार है। आप इसे हाथों हाथ डालकर भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो फ्रेंड्स मूली ली है और मैंने इसे धोकर, छील कर, कपड़े से पोंछ कर और इसे ऐसे लंबाई में काट लिया है। आप जैसे चाहें वैसे पीस इसके कर सकते हैं। और फिर हमें इसे आधा घंटे के लिए सुखाना है या जब तक कि इसका पानी बिल्कुल भी ना सूख जाए। आप चाहें तो इसे धूप में सुखा सकते हैं, चाहें तो आप इसे पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं, लेकिन इसमें बिल्कुल भी पानी दिखाई नहीं देना चाहिए। ये अच्छे से सूख जानी चाहिए। और बस अब हम यहाँ पर ले रहे हैं एक तड़का पैन में 2 चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। ये बिल्कुल कच्चा ऑयल था, इसलिए इसे मुझे अच्छे से गरम करना पड़ रहा है। तो देखिए ऑयल से धुआं निकल रहा है। गैस को हमने बंद कर दिया है। अब इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, क्योंकि तेज़ गरम में अगर हम मसाले डालेंगे तो वो सारे मसाले जल जाएंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ फ्रेंड्स 3 मसाले हैं ये, अजवाइन, राई और मेथी। इन तीनों को मैंने खल्लड़ में हल्का सा कूट लिया था, जो अदरक कूटने वाला कूटना होता है ना, उसमें तो हल्का दरदरा सा मैंने इसे उसी में ऐसे कूट लिया था। वो डाली हैं तीनों चीज़ें। आधा चम्मच में हम तीनों चीज़ मिक्स करेंगे। ये आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो मसाला यहाँ पर मिर्च वगैरह आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो। बस अब हम इसे मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसे हम गरम गरम थोड़ा सा जो हमने मूलियाँ काट के रखी ना उसके ऊपर डालेंगे। तो आप मूली जो है वो किसी बड़े बर्तन में ही डालकर इस मसाले को ऐड करें, क्योंकि मिलाने में ना थोड़ी आसानी होती है। जो मसाला होता है वो अच्छे से कोट हो जाता है मूली के ऊपर, मतलब मिलने में आ जाता है। अगर हम किसी छोटे बर्तन में लेंगे तो मसाले को मिलाने में परेशानी होगी और हम सारी मूली को मसाले से कोट नहीं कर पाएंगे और जो मूली रह जाएगी तो फिर वो मॉइस्चर रिलीज़ करेगी और आपका अचार ख़राब हो सकता है। तो इसलिए किसी ऐसे बड़े बर्तन में करना जिसमें कि सारे अचार में हम मसाले को अच्छे से ऐड कर सकें, कोट कर सकें सारी मूलियों को। ये देखिए सारी मूली जो है वो मसाले में कोट हो गई है, तेल का और मसाले का एक लेयर बन गया है सभी के ऊपर। अब इससे ना हमारा अचार ख़राब नहीं होगा, बहुत अच्छा रखा रहेगा।
और मूली सॉफ्ट भी नहीं होगी। जैसे नमक डलने के बाद बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देती है या सॉफ्ट हो जाती है ना, तो वो भी सॉफ्ट नहीं होगी। तो इसमें इसीलिए हमने पहले नमक ऐड नहीं किया है, क्योंकि अब ना जो तेल से इसकी एक लेयर बन गई है मूली के ऊपर, तो अब वो इतनी जल्दी अचार हमारा ख़राब नहीं होगा, मूली पानी नहीं छोड़ेगी और आपका अचार काफ़ी दिनों तक सेफ रहेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह से मैं काफ़ी टिप्स और ट्रिक्स के साथ अपनी रेसिपी शेयर करती हूँ, जिससे कि आपको बनाने में मज़ा आए और आपकी चीज़ ख़राब भी ना हो। तो बेल आइकन को भी प्रेस कर देना सब्सक्राइब करके, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना। तो बस देखिए सारी मूली कोट हो गई हैं और मैं आपको इसमें आगे एक टिप्स और बताऊंगी जिससे कि आपका अचार बहुत लंबे समय तक सेफ रहेगा। अब हम इसमें अपने कुछ ड्राई मसाले और ऐड करेंगे। इसमें मैंने 1 चम्मच काला नमक डाला है, 1 चम्मच सफ़ेद नमक, आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, या आप कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हैं अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद नहीं करते हैं तो, और 2 चम्मच बड़े वाले भरकर आमचूर पाउडर। तो इन सारी चीज़ों को हमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब बारी है जो मैंने आपको मैजिकल इंग्रेडिएंट बताया था जिससे आपका अचार कभी ख़राब नहीं होगा, उसकी बारी। यहाँ पर मैं ये एक ढक्कन डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, आप ये एक ढक्कन डाल देंगे ना, आपका अचार काफ़ी टाइम तक अच्छा रखा रहेगा और सॉफ्ट भी नहीं होगा, टाइट रहेगा एकदम से। तो ये है वो मैजिकल इंग्रेडिएंट जिसकी मैं बात कर रही थी, वाइट विनेगर। हाँ फ्रेंड्स, ये वही वाइट विनेगर है जो हम चाइनीज़ फूड में यूज़ करते हैं मोस्टली। तो अगर आप इसे डालेंगे ना, इसमें मैं आधा किलो मूली में एक ढक्कन यूज़ कर रही हूँ। अगर मूली की क्वांटिटी आपकी ज़्यादा या कम है तो आप उसके हिसाब से इसे डाल दीजिए। तो आधा किलो मूली में मैंने एक ढक्कन ये विनेगर डाला है वाइट वाला। इससे अचार आपका बहुत टेस्ट भी अच्छा आएगा और सेफ भी रहेगा, ख़राब नहीं होगा। तो बस विनेगर को भी मैंने मिक्स कर दिया है अच्छे से, सारी मूली उसमें कोट हो गई हैं। और बस अब इस तरह के हम कांच के सूखे हुए एक जार में इसे भरकर रख लेंगे, जो बिल्कुल सूखा हो, पानी नहीं हो उसमें। बस ये सारे अचार को हम इसमें कांच के कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे और आप इसे तुरंत की तुरंत अभी भी खा सकते हो, क्योंकि हमारे सारे मसाले हमने इसमें पका कर डाले हैं, कुछ भी कच्चापन का टेस्ट नहीं आएगा, ऑयल भी हमारा पका हुआ है और आप इसे महीनों तक एंजॉय कर सकते हो। अगर आपको लगे कि कहीं ऐसा लग रहा है इसमें कुछ मॉइस्चर आ रहा है तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हो, कुछ नहीं ख़राब होगा इसका।
तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.